हेलो स्टूडेंट्स, मैं मिथिलेश माही। आज स्टूडेंट बात करेंगे फंक्शन में रेंज का। अगर आप इस बार B.Tech le entrance exam में बैठने वाले हैं, अच्छे से तैयारी करने वाले हैं, तो आप मेरे साथ लगे रहिए। देखिए इस वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे क्वेश्चन पे विचार करेंगे जो सीधे डायरेक्ट आपको एग्जाम में आएगा। देखिए क्वेश्चन क्या है, हमारे पास एक क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, y बराबर टू साइन एक्स प्लस वन, इसका रेंज फाइंड करना है आपको। देख के पता चल गया होगा इसमें त्रिकोणमिति फंक्शन है और आपको एच डब्ल्यू देते हैं स्टूडेंट्स, साइन एक्स का range cos x, tan x, sec x, cot x, cosec x, इसका रेंज आपको पता करना है, ठीक है। ये रेंज आप याद कर लो कहीं से भी ढूंढ के। ऐसे साइन एक्स का रेंज होता है माइनस वन से लेके वन तक, कॉस का होता है जीरो से लेके वन तक, टेन का होता है माइनस वन से लेके वन तक, बाकी तीन आप पे छोड़ रहा हूँ, ठीक है। अब इसी का हेल्प करके इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हमें करना है। तो देखिए y बराबर है two sine x plus one, इसका रेंज फाइंड करना है। एक रेंज फाइंड करने के लिए अगर y बराबर x के रूप में है तो हमें x को क्या करना पड़ता है, y के रूप में चेंज करके तब हम रेंज फाइंड करते हैं। एक यहाँ पर है, ये आपका फार्मूला बेस है और यहाँ पे कॉन्सेप्ट बेस है। अगर आपके पास माइंड है तो आप माइंड अप्लाई करके इसे आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए कैसे करता हूँ, मेरे पास माइंड है, चूंकि साइन एक्स का रेंज क्या होता है वन से लेके माइनस वन तक, ये पता है। साइन एक्स का रेंज माइनस वन से लेके प्लस वन तक। अब इस साइन एक्स को हम टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ये हो जाएगा टू साइन एक्स। अगर आप साइन एक्स को टू से मल्टीप्लाई किए हैं तो ये बाहर वाले वन माइनस वन है, इसको भी दो से गुना करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा माइनस टू। अब कहोगे कि साइन एक्स को आपने टू से क्यों गुना किया, स्टूडेंट क्वेश्चन में ही है कि साइन एक्स जो है टू से मल्टीप्लाई यानी टू साइन एक्स। अगर ये थ्री साइन एक्स होता तो हम थ्री से मल्टीप्लाई करते, अगर ये फोर साइन एक्स होता तो हम फोर से मल्टीप्लाई करते, यानी ये साइन एक्स जितना नंबर से मल्टीप्लाई होता उतना से हम मल्टीप्लाई कर देते इसे, और बाहर वाला नंबर भी उतना से मल्टीप्लाई हो जाता। अब क्वेश्चन पे विचार करते हैं, इस क्वेश्चन में प्लस वन है तो हम इसमें भी प्लस वन कर देते हैं, यानी two sine x plus one हो जाएगा। तो, तो आप इसमें वन ऐड किया है तो इसमें भी वन ऐड करना होगा तो तीन हो जाएगा, इधर भी वन ऐड करोगे तो माइनस वन हो जाएगा। सॉल्व हो गया। इसी का तो रेंज चाहिए था मुझे, यही तो क्वेश्चन था, इसीलिए रेंज बराबर कितना, क्लोज ब्रैकेट माइनस वन से थ्री तक। क्लोज क्यों दिए, क्योंकि less than equal, less than, less than equal है। तो ये two sine x plus one का रेंज ये समझ में आ रही है, नोट करिए अच्छे से। और आपको दे रहा हूं दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए एच डब्ल्यू, एच डब्ल्यू दे रहा हूं, y बराबर थ्री साइन एक्स प्लस फोर, दूसरा y बराबर थ्री साइन एक्स माइनस टू, वाई बराबर four sine x plus one by two. ये तीन क्वेश्चन आपको दिए हैं हम रेंज फाइंड करने के लिए, बस इसी तरह से इसको सॉल्व करना है, ठीक है। जल्दी से नोट कीजिए। दूसरा नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू इस वीडियो का हमारे पास जो स्टूडेंट क्वेश्चन है वह है y equal to two upon three minus two sine x. यही क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, ऐसा ही आएगा। चलिए सॉल्व करते हैं। कौन सा फार्मूला से? कॉन्सेप्ट बेस ना, दिमाग लगाओ। आपके पास अगर माइंड है तो उस माइंड का यूज करके इसे सॉल्व करो। चलिए, आपको पता होगा स्टूडेंट्स साइन एक्स का रेंज क्या है, वन से लेके माइनस वन तक ना, इतना तो आप जान रहे हैं क्योंकि इसमें साइन वाला है तो साइन का हम यूज कर रहे हैं। अब क्या करना है, यहाँ पर देखिए ये टू से मल्टीप्लाई, तो इस, इसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा two sine x less than equal to, इधर भी टू से गुना कर देंगे, करेंगे कि नहीं बताओ तो, बिल्कुल करेंगे। अच्छा, एक काम और करना है, ये जो टू साइन एक्स है इसके सामने माइनस का चिन्ह है तो इसमें भी हम क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं, तो ये हो जाएगा माइनस टू साइन एक्स। और जब भी हम बीच वाला फंक्शन का चिन्ह बदलते हैं, ये greater than equal less than equal ये चिन्ह बदल लेता है, ये उधर चल जाएगा ऐसे करके, और ये भी ऐसे कर लेगा, ठीक है। तो अब देखो ये हो जाए, इसका जब बीच वाला चिन्ह बदल रहे हैं तो ये दोनों भी अपना चिन्ह बदलेगा, ये पॉजिटिव है तो ये हो जाएगा नेगेटिव, और ये नेगेटिव है तो हो जाएगा पॉजिटिव, यानी प्लस टू से लेके माइनस टू तक। हमने क्या किया, बीच वाले का चिन्ह बदला तो ये दोनों भी चिन्ह बदलेगा, लेकिन ये greater than less than equal है वो भी पलट जाएगा, इधर से इधर, इधर से इधर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अब देखो इसके साथ में प्लस तीन है तो इसको भी हम प्लस तीन कर देते हैं, तो दोनों तरफ भी प्लस तीन करना होगा, तो इसमें प्लस तीन करेंगे तो तीन दो पाँच, इसमें प्लस तीन करिए, इसमें प्लस तीन करेंगे तो माइनस दो और प्लस तीन यानी प्लस एक, कोई दिक्कत। अब देखो ये चीज जो है नीचे है, लेकिन अभी तो यहाँ ऊपर है, तो इसका रिसिप्रोकल कर देते हैं। जहाँ रिसिप्रोकल करेंगे तो ये दोनों भी रिसिप्रोकल हो जाएगा, और ये चिन्ह जो है ग्रेटर देन इक्वल का ये फिर पलट जाएगा। तो इसको रिसिप्रोकल करो तो वन बटे नीचा करना हो तो वन बटे, तो वन बटे फाइव लेस देन ये हो जाएगा one upon three minus two sine x, ये इस तरह से। तो वन को वन बटे वन करो तो वन ही रहेगा, कोई दिक्कत। अच्छा क्वेश्चन में देखो ऊपर में दो है, तो अब इसको हम क्या करते हैं, ऊपर में सारे नंबर को दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं, कर दें तो ये टू से मल्टीप्लाई होगा तो टू बटा फाइव लेस देन इक्वल, यहाँ भी टू हो जाएगा by three minus two sine x less than equal, यहाँ पर हो जाएगा टू, हो गया। यही ना क्वेश्चन है, क्वेश्चन बराबर आंसर, यही क्वेश्चन है ना। देखो तो हमने क्वेश्चन बराबर ये कर दिया, यानी इसका जो रेंज है टू से लेके टू बटे फाइव के बीच, तो इसीलिए लिखेंगे रेंज बराबर क्लोज ब्रैकेट टू बटे फाइव से टू तक। सॉल्व हो गया, नोट कर लीजिए जल्दी से। मजा आ रहा है ना, कितना बढ़िया क्वेश्चन है, सॉल्व कर लीजिए जल्दी से। ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना है, बस कॉन्सेप्ट लगाइए। साइन एक्स के जगह अगर कॉस रहता है, चलिए एच डब्ल्यू देता हूं इसमें। एच डब्ल्यू है आपका y बराबर three upon four minus three sine x. अच्छा दूसरा है y बराबर seven upon three minus two sine x. चलिए y बराबर two upon four minus three cos x. ये तीन क्वेश्चन आपके लिए एस डब्ल्यू है, इसका रेंज आपको फाइंड करना है इसी कॉन्सेप्ट से। तो साइन एक्स और साइन एक्स है, इसका तो आप कर लोगे माइनस वन से वन तक, लेकिन जब कॉस एक्स वाला आएगा तो इसका रेंज लिखना बीच में कॉस एक्स जीरो से लेके प्लस वन तक। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए इसको। देखिए अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, अब देखो क्वेश्चन नंबर सात लिखा गया, ऐसा नहीं है सात, जो भी होगा आप नंबर कर लेना। ठीक है, क्वेश्चन अब y upon sorry y equal to two upon three minus two bracket x है, इसको कहते हैं ब्रैकेट एक्स, और इसका जो रेंज होता है जीरो से वन के बीच, जीरो से लेके वन के बीच होता है। यानी अगर ये नंबर लाइन है, ये जीरो और ये ये वन, तो यहाँ से चलेगा, ये घेरा जाएगा, मतलब वन लेना है, लेकिन ये जीरो लेना है, लेकिन वन को नहीं लेना, मतलब वन से पहले, जस्ट पहले इधर जीरो तक। ठीक है, तो स्टूडेंट्स इसको सॉल्व करते हैं। देखिए कैसे सॉल्व होगा। ये ब्रैकेट का रेंज जानते हैं क्या होता है, less than one greater than equal to zero, यानी ब्रैकेट का जो रेंज है जीरो से वन के बीच होता है। अच्छा ब्रैकेट टू से मल्टीप्लाई, तो हम क्या करेंगे, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू ब्रैकेट एक्स, तो ये दोनों तरफ वाला भी टू से मल्टीप्लाई होगा, तो ये हो जाएगा टू, और जीरो को टू से करो तो जीरो ही रहेगा। आज अब देखो ब्रैकेट टू एक्स जो है, ब्रैकेट टू एक्स के सामने चिन्ह है माइनस का, तो चिन्ह बदल दो इसका, तो इसको जगह माइनस टू ब्रैकेट एक्स। आपको क्या बताया था कि अगर चिन्ह बदलता है तो ये जो है, ये चिन्ह है, ये लेस देन का, ये लेस देन इक्वल का, ये भी चिन्ह बदल के इधर पलट जाएगा, ग्रेटर देन ये हो जाएगा माइनस टू, चिन्ह बदले हैं ना तो सब चिन्ह बदलेगा, ये चिन्ह बदला तो ये दोनों भी चिन्ह बदलेगा, और ये लेस देन या ग्रेटर देन है वो भी अपना चिन्ह बदल लेगा, ये हो जाएगा इधर जीरो, क्योंकि माइनस जीरो तो लिख नहीं सकते हैं। चलिए अब देखिए इसमें क्या है, प्लस तीन है, इसमें हम प्लस तीन कर देते हैं तो तीन इसमें प्लस तीन करो तो एक बचेगा, क्योंकि माइनस टू प्लस तीन तो एक बचेगा ना। और इसमें करो तो तीन हो जाएगा, जीरो प्लस तीन आज। लेकिन ये नीचे है तो इसको रिसिप्रोकल करो तो हो जाएगा one upon three minus two bracket x. इसको भी नीचे करो तो वन ही रहेगा, इसको नीचे करो तो वन बटे थ्री हो जाएगा। हाँ, चिन्ह बदलेगा, रिसिप्रोकल जो है करेंगे तो फिर ये पलट जाएगा, रिसिप्रोकल जो करेंगे तो ये पलट जाएगा। आज इसमें है ऊपर में दो, ऊपर क्या करेंगे इसको दो से गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका टू बटे three minus two bracket x. तो इसको भी तो टू से मल्टीप्लाई करना होगा और इसको भी टू से मल्टीप्लाई करना होगा, तो हो जाएगा टू अपॉन थ्री। तो रेंज बताइए कितना है, रेंज हो जाएगा ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट टू बटे थ्री, लेकिन ओपन ब्रैकेट टू, क्योंकि टू इन्वॉल्व नहीं है टू से पहले वाला नंबर, और जबकि इसमें दो बटे तीन इन्वॉल्व है, क्योंकि यहाँ देखिए चिन्ह आपको बताए थे इंटरवल क्लोज ओपन किस तरह से लिखा जाता है। चलिए इसको जल्दी से नोट करिए। और आपका एच डब्ल्यू हमारे पास y बराबर कितना है, three upon three minus four bracket x, y बराबर four upon two minus three bracket x. ये दो क्वेश्चन आपके सामने, इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन और दे देता हूँ, y बराबर three upon two plus three bracket x. चलिए क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का तीन एच डब्ल्यू आप बनाओगे, ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन स्टूडेंट, y बराबर रूट अंदर है एक्स स्क्वायर प्लस फोर, इसको हम दो तरीके से सॉल्व करेंगे। एक जो कॉन्सेप्ट जो है हमारे पास जिसमें किसी भी प्रकार का फार्मूला अप्लाई नहीं हो रहा है, बस उसमें कॉन्सेप्ट अप्लाई हो रहा है, उस पर बनाऊंगा, ठीक है। अब देखो हमारे पास क्या है एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर का वैल्यू हमेशा क्या हो सकता है, जीरो से लेके पॉजिटिव तक, सारे पॉजिटिव नंबर, यानी जीरो से लेके इन्फिनिटिव तक होगा। क्योंकि अगर एक्स स्क्वायर है, एक्स की जगह हम जीरो पुट करेंगे तो वैल्यू जीरो आएगा, वन पुट करेंगे तो वन आएगा, टू पुट करेंगे तो फोर आएगा, तीन पुट करेंगे तो नाइन आएगा, अगर माइनस में भी पुट करेंगे तो सारे पॉजिटिव नंबर ही आएगा। यानी एक्स स्क्वायर जो है हमें क्या आउटपुट दे रहा है, सारे पॉजिटिव नंबर दे रहा है। और आउटपुट ही हमारा क्या होता है स्टूडेंट्स, रेंज होता है। इनपुट क्या होता है, डोमेन होता है, और आउटपुट क्या होता है, रेंज होता है। तो हमें एक्स के जगह जो भी इनपुट दे रहे हैं, हमें आउटपुट के रूप में सारे पॉजिटिव नंबर आ रहा है, और वो कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, जीरो से लेके इन्फिनिटिव के प्लस इन्फिनिटिव की ओर बढ़ रहा है। इसका मतलब है कि हमारा रेंज क्या जीरो से लेके इन्फिनिटिव तक होगा। स्टूडेंट ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ तो पता चल रहा है ना कि हमारा एक्स स्क्वायर का जो रेंज है जीरो से लेके इन्फिनिटिव है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं स्टूडेंट्स कि एक्स स्क्वायर Greater than equal to zero, क्योंकि एक्स स्क्वायर जीरो वैल्यू दे सकता है। क्यों? क्योंकि जीरो पुट करेंगे तो जीरो आएगा। और ये कहाँ तक रहेगा? इन्फिनिटिव तक, यानी इन्फिनिटिव से पहले कहाँ खत्म होगा इन्फिनिटिव वो पता नहीं चल रहा है, इसलिए सिर्फ लेस देन देंगे, इक्वल नहीं, लेस देन इन्फिनिटिव। अच्छा चलिए क्वेश्चन के पास एक्स स्क्वायर था तो इसलिए हमने एक्स स्क्वायर लिखा। अगर एक्स पावर फोर होता तो हम लिखते एक्स पावर फोर, जो एक्स के साथ होता तो वही लिखते। फिर हम देख रहे हैं कि एक्स स्क्वायर के साथ में प्लस चार है तो हम यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ प्लस चार कर देता हूँ। अगर हम एक्स स्क्वायर बीच वाले टर्म में चार जोड़े हैं तो इस दोनों तरफ भी चार जोड़ेंगे, नहीं तो गुस्सा कर लेगा। तो हम इन्फिनिटी में चार जोड़ देंगे तो इन्फिनिटिव आपको पता होगा, इन्फिनिटिव प्लस एनी नंबर बराबर इन्फिनिटिव, तो रे बाबू इधर होगा इन्फिनिटिव। लेकिन अगर हम जीरो में चार जोड़ेंगे तो हो जाएगा चार। तो हमारा क्वेश्चन बराबर क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चन है हमारे रूट में, तो इसको भी रूट कर दीजिए, ये हो जाएगा x square plus four less than, इसको रूट करिए इन्फिनिटी भी रहेगा, और चार को रूट करिए टू हो जाएगा, यानी रेंज हमारा पता चल गया, यानी ये क्लोज ब्रैकेट टू से ओपन ब्रैकेट इन्फिनिटी तक आंसर। समझ में आई बात? चलिए दूसरा तरीका सर बोले थे आप, वो भी बता दो ना, तो चलो मैं बताता हूँ। यानी y बराबर है root under x square plus one, हमें x को लिखना है y के रूप में। चलिए रूट पहले हटाओ तो दोनों तरफ स्क्वायरिंग बोथ साइड, ये हो जाएगा y स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर प्लस फोर, अरे ये फोर है, फोर को इधर कर देते हैं स्टूडेंट, एक्स स्क्वायर बराबर वाई स्क्वायर माइनस फोर, यानी x बराबर root under y square minus four ना। हमें पता है रूट के अंदर अगर कोई फंक्शन एफ एक्स है तो एफ एक्स का जो वैल्यू होना चाहिए greater than equal to zero, यानी जीरो से लेके सारे पॉजिटिव नंबर आना चाहिए, निगेटिव किसी कीमत पे नहीं होना चाहिए। तो हमें y के जगह क्या नंबर पुट करें कि रूट के अंदर सारा वैल्यू पॉजिटिव आए। तो कहोगे सर यहाँ पे y square minus four root के अंदर है, अगर हम y के जगह वन जीरो पुट करते हैं, y के जगह जीरो पुट करते हैं, जीरो का square zero minus four negative, यानी जीरो नहीं पुट कर सकता हूँ। कहोगे सर y के जगह अगर हम वन पुट करते हैं तो वन का square one minus four negative, यानी वन भी पुट नहीं कर सकते हैं। ये दोनों इनपुट अगर इसमें पुट करते हैं तो रूट के अंदर वैल्यू निगेटिव आ जाता है, हम इसे पसंद नहीं करेंगे क्योंकि वैल्यू रूट के अंदर निगेटिव हो जाएगा। चलो y के जगह टू पुट करो, दो दोनों चार माइनस चार यानी जीरो, तो रूट के अंदर वाले वैल्यू तो जीरो या जीरो से बड़ा तो पसंद करता ही है, यानी टू पुट कर सकते हैं। तीन, तीन तिया नौ माइनस चार पॉजिटिव, चार चौक सोलह माइनस चार पॉजिटिव, पच्चीस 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 माइनस चार पॉजिटिव, छः छत्तीस माइनस चार पॉजिटिव, यानी दो से लेके सारे इन्फिनिटिव आ सकता है, यानी सारे पॉजिटिव नंबर आ सकता है जो इसको डिफाइन करेगा। Root always, root will be define as for x is always Greater than equal to zero, यानी रूट जो है हमेशा डिफाइन कब होगा, किस पर डिफाइंड होगा, जीरो या जीरो से बड़े वाले नंबर पे रूट। लेकिन हम इस क्वेश्चन के अनुसार चलेंगे वाई स्क्वायर माइनस फोर पे, तो बाबू ये टू से लेके इन्फिनिटिव तक में डिफाइंड है, तो दो हो जाएगा क्लोज ब्रैकेट और इन्फिनिटिव हो जाएगा ओपन ब्रैकेट। क्यों? क्योंकि इन्फिनिट ओपन रहेगा तब ना आगे बढ़ेगा। तो बाबू यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा रेंज बराबर कितना, close bracket to open bracket infinitive, दोनों आंसर तो सेम ही है। बात समझ में आई? इसमें हमने कॉन्सेप्ट लगाया, इसमें हमने फार्मूला लगाया, यानी रूट वाला वैल्यू दो से लेके सारे पॉजिटिव नंबर पुट करिए, आपको सब वैल्यू पॉजिटिव देगा। आ रही समझ में? सत्रह मिनट का हो गया, बीस मिनट का ये वीडियो बनाऊंगा। ये देखिए कितना छोटा क्वेश्चन है, लेकिन कभी-कभी पूछ देता है, ठीक है, लगता है कि उनको कि सभी फेल कर जाएंगे तो कुछ इजी क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, लेकिन इसी इजी के चक्कर में ना कभी-कभी फंस जाते हैं बच्चे, ठीक है। अच्छा चलो ऑप्शन दे देता हूँ इसका, जीरो से वन, बी माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, सी जीरो से इन्फिनिटी और डी नन। चलिए इसको सॉल्व करिए, कौन सा आपका आंसर होगा बताइए, तो कमेंट भी करिएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे फंस गए होंगे, वीडियो को पॉज करके बनाइए, बना दिए तो बहुत खुशी, नहीं तो फिर अपने आप पे लालच होगा। देखिए हमारे पास रूट अंडर कोई फंक्शन है तो रूट का जो फंक्शन होना चाहिए वो greater than equal to zero. तो इसका फंक्शन कहाँ कहाँ लाइज कर रहा है, ये एफ एक्स, यानी जीरो से लेके सारे पॉजिटिव नंबर पे लाइज कर रहा है, यानी जीरो को भी इंक्लूड किया गया है, तो यानी जीरो बड़ी ब्रैकेट देंगे और इन्फिनिटिव की तरफ बढ़ रहा है तो यहाँ इन्फिनिटिव देके छोड़ देंगे। तो इस तरह से हमारा आंसर सी होगा ना। तो क्वेश्चन क्या था, y बराबर रूट एक्स, ये रूट एक्स है, x ग्रेटर देन इक्वल क्या होता है, जीरो होता है ना। तो x हर सारे रियल नंबर को लाइज करेगा, लेकिन वो जीरो से लेके पॉजिटिव होना चाहिए, यानी ये x जो है वो इन्फिनिटिव तक जाएगा, तो इसीलिए इसका जो रेंज होगा वो हो जाएगा जीरो से लेके इन्फिनिटिव, यानी हमारा आंसर सी। तो स्टूडेंट क्वेश्चन, हाँ एच डब्ल्यू देता हूँ, आप लोग बनाना। एच डब्ल्यू है आपका y बराबर root x square plus seven, y बराबर root under x square plus three, थ्री, वाई बराबर root under four minus x square. चलिए ये तीन क्वेश्चन आपके लिए एच डब्ल्यू है। इसके बाद भी वीडियो बनेगा रेंज पे, अभी तो चल ही रहा है, शायद मुझे लगता है दो या एक और वीडियो बनेगा और रेंज का वीडियो कंप्लीट ही खत्म। समझ में आ रही है? कमेंट करके बताओ। B.Tech le entrance exam का कोर्स चल रहा है और उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसलिए आप लोग जो है कोर्स परचेज कीजिए, जहां आपको मात्र छः सौ पचास रुपये में मैथ, मैकेनिक्स और इंग्लिश तीनों सब्जेक्ट फुल कंप्लीट पढ़ाया जाएगा।